आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक रिले मॉड्यूल है और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस रिले मॉड्यूल का यूज करके कैसे हम एक फुली automaticlightcircuit बना के उसे यूज कर सकते हैं। तो वीडियो को फ्रेंड बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, ये जो मॉड्यूल है, ये मॉड्यूल आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे या फिर जिस शॉप पे स्कूल कॉलेज का प्रोजेक्ट का सामान मिलता है वहां से आपको बड़े आराम से 35 से 40 रुपए के अंदर मिल जाएगा। अब देखिए इस रिले मॉड्यूल के अंदर लगा क्या क्या है, कौन कौन से पॉइंट हैं, वो एक बार आप समझ लो। तो सबसे पहले देखिए इस रिले मॉड्यूल के अंदर हमारी एक 5 वोल्ट का ये एक रिले लगा हुआ है और यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा एक जीनर और यहाँ पे ट्रांजिस्टर और छोटे-छोटे कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। यहाँ पे रेड और ग्रीन कलर की एलईडी लगी हुई है और यहाँ पे देखिए कनेक्शन जोड़ने के लिए यहाँ पे 3 पिन दे रखी है। तो यहाँ पे जो पहली पिन है फ्रेंड, यहाँ पे देखिए वीसीसी लिखा हुआ है और उसके बाद यहाँ पे जीएनडी लिखा हुआ है दूसरी पिन पे और तीसरी पिन पे आईएन लिखा हुआ है। तो ये जो वीसीसी होता है फ्रेंड, ये हमारा प्लस सप्लाई के लिए होता है और जीएनडी हमारा माइनस के सप्लाई के लिए होता है। और ये जो आईएन है फ्रेंड, यहाँ पे हमें सिग्नल मिलता है तभी ये जो रिले मॉड्यूल है ये काम करता है। और पीछे की तरफ यहाँ पे हमें जो हमारी बिजली से चलने वाले बल्ब वगैरह होते हैं उसका कनेक्शन जोड़ना होता है। तो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले इस मॉड्यूल को मैं कुछ इस तरीके से ऐसे फंसा लेता हूँ। देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, हमें लेना है एक एलडीआर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का ये एलडीआर होता है और ये एलडीआर फ्रेंड आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 5 से 10 रुपए के अंदर मिल जाएगा, लेकिन सभी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिलता नहीं है। तो आप उसी स्कूल कॉलेज के प्रोजेक्ट वाली दुकान पे जाओ, वहीं पे आपको ज़्यादा चांस है ये मिल जाए, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हो। बाकी जितना भी मैं सामान यहाँ पे यूज कर रहा हूँ सभी का मैं ऑनलाइन लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी बाय कर सकते हो और अपनी लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये जो एलडीआर होता है फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी प्लस माइनस नहीं होता। इसका मतलब क्या है कि इस एलडीआर को हम उल्टा सीधा कैसे भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए किस तरीके से हमें यहाँ पे इसे यूज करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे हम पेस्ट लगाएंगे। देखिए कुछ इस तरीके से इसकी दोनों लेग को पेस्ट के अंदर ऐसे डिप कर देंगे। यहाँ पे मैं क्विक कंपनी की पेस्ट यूज कर रहा हूँ फ्रेंड, आप भी किसी भी अच्छी क्वालिटी की पेस्ट यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा अब हम सोल्डर लेते हैं। ये देखिए सोल्डर मैंने ले लिया। तो यहाँ पे ये जो पहली लेग है एलडीआर की, इसको हम इन वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे। ये देखिए ये जो हमारी तीसरी लेग है ना, यहाँ पे हमने इन वाले पॉइंट पे जोड़ दिया है। और उसके बाद फिर से हम थोड़ा सा सोल्डर लेंगे और एलडीआर की जो दूसरी लेग है इसको हम जीएनडी वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे। ये हमारा जीएनडी वाला पॉइंट है। तो कुछ इस तरीके से मैंने एलडीआर को जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हमें लेना है एक प्रीसेट। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस टाइप का प्रीसेट होता है और ये प्रीसेट हमारा 10K का प्रीसेट है। और ये प्रीसेट भी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 5 से 10 रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अब इसके अंदर होता क्या है, इसके अंदर टोटल आपको तीन लेग मिलेगी फ्रेंड। तो दो लेग तो देखिए कुछ इस तरीके से आमने सामने रहती है और एक लेग हमारी साइड में रहती है। तो ये जो दो लेग हैं इनमें से किसी एक लेग को हमें क्या करना है, यहाँ पे इस मॉड्यूल की जो वीसीसी पॉइंट है, जो हमारा प्लस वाला पॉइंट है, मैंने आपको शुरू में बता दिया वीसीसी पॉइंट हमारा प्लस का है, तो वहाँ पे हमें जोड़ना है। तो चलिए यहाँ पे हम सोल्डिंग कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ इस तरीके से सोल्डिंग कर दी है। उसके बाद हमें क्या करना है, एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है। तो ये देखिए मेरे पास बिल्कुल छोटा सा वायर का टुकड़ा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस वायर को मैं थोड़ा सा छील लेता हूँ। एक साइड तो वायर छिली हुई, दूसरी साइड नहीं छिली हुई। इस तरीके से मैंने वायर को छील लिया है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो प्री सेट की ये वाली जो लेग है ना, इसके साथ में हमें सोल्डिंग करनी है। तो इस वायर को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। कनेक्शन को बिल्कुल ध्यान से देखना फ्रेंड, नहीं तो फिर ये जो सर्किट है ये सही से काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैंने जोड़ दिया। अब ये वायर का जो दूसरा सिरा है इसको देखिए हम यहाँ पे जोड़ेंगे। ये जो हमारा तीसरी लेग है ना, यहाँ पे हमें जोड़ना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल बढ़िया तरीके से सोल्डिंग कर ली है। तो वायर का भी हमारा कनेक्शन हो गया। इतना कनेक्शन आपको समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, जैसे कि ये जो हमारा मॉड्यूल है ये हमारा 5 वोल्ट पे ऑपरेट होता है, क्योंकि इसके अंदर 5 वोल्ट की रिले लगी हुई है। तो यहाँ पे इसे सप्लाई देने के लिए हम कोई भी पुराना मोबाइल चार्जर यूज कर सकते हैं। तो मेरे पास देखिए एक पुराना मोबाइल चार्जर है, ठीक है। यहाँ पे जो इसकी आगे पिन है वो चूहे वगैरह ने काट दी थी, लेकिन सर्किट बिल्कुल ओके है, तो हम इसी का यहाँ पे यूज करेंगे। अब इसके अंदर क्या है कि हमारी दो वायर है, एक प्लस की एक माइनस की है। तो यहाँ पे आपको प्लस माइनस वाली वायर कहाँ पे जोड़नी है, बिल्कुल ध्यान से इस चीज़ को समझना, क्योंकि अगर यहाँ पे आपने प्लस माइनस का कनेक्शन गलत कर दिया तो ये पूरा मॉड्यूल हमारा ख़राब हो सकता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको ध्यान से देखनी है। तो ये जो माइनस वाली वायर है ना, इसको हम जोड़ेंगे जीएनडी वाले पॉइंट पे। तो जीएनडी वाला पॉइंट हमारा दो नंबर पिन है। तो यहाँ पे अगर हम सोल्डिंग करेंगे तो आपस में टच हो सकती है, तो हम इस वाली लेग पे ही कर देते हैं। ये हमारा जीएनडी के साथ में जुड़ा हुआ है, तो ये मैंने यहाँ पे कर दी है माइनस वाली वायर को। ये जीएनडी के साथ में कनेक्शन है हमारा। और ये जो प्लस वाली लेग है इसको हम वीसीसी पॉइंट पे करेंगे। तो ये वाली जो लेग है, ये जो हमारा प्रीसेट है, ये हमारा वीसीसी पे जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे हम जोड़ देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने चार्जर का जो कनेक्शन है वो भी बिल्कुल बढ़िया तरीके से कर लिया है। तो यहाँ पे जो सर्किट है वो लगभग 99% कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे ये जो पीछे की पॉइंट है यहाँ पे हमें अपने बल्ब का कनेक्शन करना है। तो वो देख लो किस प्रकार से करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मेरे पास ये एक होल्डर है और होल्डर के अंदर क्या है कि एक वायर तो डायरेक्ट हमारी होल्डर के अंदर गई है और एक वायर को मैंने बीच में से काट दिया है। जैसे कि बेड स्विच वगैरह लगाने के लिए हम एक वायर को काटते हैं ना, वैसे मैंने काट दिया। तो अब हमारे पास दो वायर आ गई टोटल। तो हम क्या करेंगे, ये जो पहली वायर है इसको हम क्या करेंगे, ये जो हमारा बीच वाला पॉइंट है यहाँ पे इसे लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें लगाना है और उसके बाद यहाँ पे जो इसका पेच है उसे हमें टाइट करना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने टाइट कर लिया है। और ये जो दूसरी वायर है इसको इस साइड वाले पॉइंट पे नहीं जोड़ना, आपको इस साइड वाले पॉइंट पे जोड़ना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे इसको हम इस तरीके से वायर को डाल रहे हैं और उसके बाद इसके पेच को भी हम टाइट कर देंगे। यहाँ पे लूजिंग बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो फिर यहाँ पे स्पार्किंग होगी और फिर ये सर्किट ठीक से काम भी नहीं करेगा। तो यहाँ पे जो कनेक्शन है फ्रेंड वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब चलिए देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे ये जो सर्किट हमने बनाया है ये काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड मेरे पास एक सात वाट का एलईडी बल्ब है, तो इसको मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। आप इसकी जगह पे पचास वाट का भी बल्ब यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है और उसके बाद हमें क्या करना है, हमें लेना है अपना एक्सटेंशन बोर्ड। तो ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है, तो इसके अंदर देखिए हम इस वाली वायर को जोड़ रहे हैं और साथ में ये जो चार्जर है इसको भी हम यहीं पे जोड़ देंगे, ठीक है। ये मैंने जोड़ दिया है। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि यहाँ पे हमने जो प्रीसेट लगाया है ना, ये किस लिए लगाया है, ये यहाँ पे इसको एडजस्ट करने के लिए लगाया है, क्योंकि शुरू में हो सकता है कि ये लाइट सर्किट सही से काम ना करे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो एलडीआर है ना, इसकी लेग को हम कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ कर देंगे, क्योंकि देखिए हमारे जो स्टूडियो की लाइट है ऊपर लगी हुई है, तो उससे क्या होगा कि जो स्टूडियो की लाइट है वो एलडीआर पे पड़ेगी, जिसकी वजह से ये बल्ब हमारा काम नहीं करेगा। ये एक्चुअल में काम कैसे करता है कि जब तक एलडीआर पे रोशनी पड़ेगी तब तक बल्ब हमारा बंद रहेगा और जैसे अंधेरा होगा वैसे ये बल्ब को चालू कर देगा। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हमें सेटिंग भी करनी पड़ेगी इसके अंदर, तभी ये प्रॉपर तरीके से काम करेगा। यहाँ से देखिए इस स्विच को मैं ऑन कर रहा हूँ, सप्लाई दे रहा हूँ सर्किट को। तो यहाँ पे अभी क्या है फ्रेंड कि ये बल्ब हमारा बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो अब हम क्या करते हैं, अपने स्टूडियो की लाइट को बंद करते हैं और देखते हैं कि अंधेरा होते ही क्या ये बल्ब अपने आप काम करता है कि नहीं करता। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, मैं अपने स्टूडियो की ऊपर वाली लाइट को बंद कर रहा हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने जैसे अपने स्टूडियो के ऊपर वाली लाइट को बंद करा तो यहाँ पे क्या है कि ये बल्ब जल तो रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत ही तेज़ी से रिले ऑटो कट कर रही है, यानी यहाँ पे ये सर्किट अभी फ़िलहाल सही से काम नहीं कर रहा है। तो इसके लिए यहाँ पे अब हमें सेटिंग करनी पड़ेगी। तो सेटिंग के लिए यहाँ पे हमने प्रीसेट लगाया था, तो यहाँ पे मेरे पास ये पेचकस है, इसकी मदद से हम यहाँ पे थोड़ा सा इसे घुमा के सेट करेंगे। तो इस तरीके से हमें सेट करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, अब ये बल्ब बिल्कुल बढ़िया तरीके से जल रहा है, लेकिन यहाँ पे अब हमें ये देखना है कि जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है तो क्या ये लाइट को बंद करेगा कि नहीं करेगा, तभी ये सर्किट हमारा सही माना जाएगा। तो इसके लिए मैं दोबारा से अपने स्टूडियो के ऊपर वाली लाइट को ऑन करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने ऊपर वाले स्टूडियो की लाइट को ऑन करा तो बल्ब हमारा ऑटोमेटिक बंद हो गया। दोबारा से देखिए मैं बंद करूंगा तो बल्ब हमारा चालू होना चाहिए, देखिए उसी टाइम चालू हो गया और यहाँ पे बंद हो गया। तो अब ये जो हमारा सर्किट है ऑटो कट वाला, ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। एक तरीका और है चेक करने का कि ये जो एलडीआर है इसके ऊपर देखिए जैसे मैं हाथ रखूंगा तो अंधेरा हो जाएगा और ये बल्ब हमारा जल जाएगा। ये देखिए जैसे मैंने उंगली रखी तो अंधेरा हो गया एलडीआर के ऊपर, तो बल्ब को इसने जला दिया और जैसे हम हटाएंगे तो ये एल हमारे जो ऊपर स्टूडियो की लाइट है एलडीआर में पड़ रही है तो ये बल्ब सब बंद हो गया। तो इस तरीके से फ्रेंड ये जो हमारा ऑटो कट वाला सर्किट है ये काम करता है और इस सर्किट को बना के आप अपने किसी भी बल्ब के अंदर फिट कर सकते हो, जिससे कि अगर अंधेरा होगा तो बल्ब आपका ऑटोमेटिक जल जाएगा और जैसे ही सुबह होगी और सुबह होते जैसे सनलाइट इसके ऊपर पड़ेगी वैसे ही बल्ब को बंद कर देगा। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।